नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। आइए देखते हैं देश विदेश की प्रमुख खबरें। केजरीवाल ने कोर्ट में खुद पैरवी की, फिर भी राहत नहीं। एक अप्रैल तक रिमांड बढ़ाई। माफिया मुख्तार अंसारी की दिल के दौरे से मौत, यूपी में धारा 144 लगाई गई। सज्जन सिंह वर्मा के खिलाफ अधूरा चालान पेश करने पर कोर्ट ने पुलिस को फटकारा। रिलायंस ने अदाणी पावर प्रोजेक्ट में 26 प्रतिशत शेयर लिए। बिल गेट्स ने प्रधानमंत्री मोदी का इंटरव्यू लिया। पूर्व आईपीएस संजीव भट्ट को 20 साल की सजा। इजराइल पहुंचे 1000 भारतीय कामगार, हॉस्टल होटल फुल, आवास बड़ी समस्या। बब्बर खालसा इंटरनेशनल के 5 लाख के इनामी समेत चार आतंकियों को उम्र कैद। बेंगलुरु कैफे ब्लास्ट के सरगना मुजम्मिल शरीफ को एनआईए ने गिरफ्तार किया। कर्पूरी आडवाणी समेत पांच लोगों को भारत रत्न कल। अमेरिका में माइनस चार डिग्री सेल्सियस में डंकी गुजार रहे रात। कोटा में छात्रा ने आत्महत्या की, तीन दिन में दूसरी घटना। नानकमत्ता गुरुद्वारे के डेरा प्रमुख की हत्या। देश की सबसे अमीर महिला सावित्री जिंदल भाजपा में शामिल। राहुल गांधी, उद्धव ठाकरे ने इनकार के बाद शिंदे की शिवसेना में गोविंदा शामिल। सीबीआई ने 840 करोड़ के विमान घोटाले में प्रफुल्ल पटेल को दी क्लीन चिट। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।